वेल्कम वेक आप सभी का इंग वाइफ फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इट सेम कुमार में मैं मनुच कुमार आप सभी के साथ इंग वाइफ फिर से हूँ काफी दिनों के बाद आज हम वापस चांदी को लेकर निकले हैं जैपूर की सड़कों पर बोलेंगे कि इतने दिनों से कहां गायब हो गयते हैं तो बात यह है कि मेरा जो है वो टांसफर हो गया था और मैं जैपूर से काफी दूर चला जया था जिसके करण किसी प्रगार की कोई राइड कुछ की में उपा रहा था लेकिन आब वापस आ गये हैं तो वापस से दिरी दिरी यह सब चीज़े शुरू करेंगे तो जैसे ही सबसे पहले कुछ नया काम करते हैं सबसे पहले बहुन को मत्ठा टेकते हैं तो आज की राइड भी कुछ ऐसे होने वाली है हम जा रहे हैं बाला जी के दरबार हम पहले वहाँ पर काफे बार जा चुके हैं लेकिन जब कोई नया काम की शुरुआत करते हैं तो सबसे पले भखवान को मत्ता डेक करनी से ही हैं तो हम आज भी वही करने जा रहे हैं जो वीडियो है मैं शूट कर रहा हूं इस समय 4K के अंदर और इसको एडिवी 4K के अंदर करेंगे देखते हैं कैसा क्या क्वालिटी रहती हैं कि शाल्वर की डूरेस्टी के अंदर जो मैंने मेरा लैप्रोप था वो अपग्रेड कर लिया है अब अपने पास सोड़ा सा हाई और लैप्टॉप है तो एडिट बगेरा करने में कुछ हमश्यानी नी चाहिए और बाकी जो 4K की क्वालिटी है वो भी देखते हैं कि अपने पास अवेलबल जो गैजेट्स हैं उनमें आकर 4K की क्वालिटी कैसी आती है और साथ ही एक और छोटी सी न्यूज है कि साल भर क चुका है ऐसे तो अभी में वीडियो नहीं बना पा रहा था लेकिन आप जब वीडियो बनाने लग जाएंगे तो आपको भी जल्दी ही उस मेंबर से इंट्रड्यूस करा जाएगा जो लोग मुझे इस्टाग्राम पर फोलो करते हैं उन सभी को तो मालूम ही होगा और अभी हम सीटी से थोड़ा सा बाहर निकलें यहां पर दो कितनी ज्यादा धुम दिकाए दे रही है और ठन भी काफी जादा बढ़ गई है सीटी में थन नहीं लग रही थी लेकिन अब जैसे खुली सड़क आ रही है बैस भी जादा लगने लग गई है जो बाइक के अंदर मैं साब को मैं कैसे बताता है कि मेरे तो मोटो गलोगिंग के वीडियो पर 30-50 वीव आते हैं और मैं तो वीडियो इसलिए बनाता हूं ता कि खाली समय में मैं और पूजा देख सके तो आभी जो रास्ता चल रहा है वो देख का थोड़ा बहुत अंदाजा लगी गया होगा कि हम लोग जा रहे हैं सामोद के वीर हनुमान ची को तो यहां पे आप रास्ता इंजोई कीजिए और आप से हम फिर भी होते हैं मंदिर के पास को आप देख सकते हैं कि जो मंदिर का प्रवेश द्वार है वह आचुका है और वहां में देख रहा हूं कि जो परवत है पूरे दुंदी के अंदर मतलब जो होता ने प्रेंटिंग के जैसे उस टैप से दिखाई दे रहे हैं, बिलकुल हलके दिख रहे हैं और पूरे वर्टम दिच्छाई हुई है अब ही यहां पर हाल यह हो रखा है कि बहुत ही ज्यादा थंडी थंडी हावा चल रही है मतलब जैसे बाइक पर लग रही है उससे जादा ही चल रही देखो आप पीछे यहां पर जो पेड़ हैं यह लग रहे हैं तो अभी आप यहां पर फोर्के के अंदर यह जो व्यूस हैं यह जोई कीजिए तो यहां पर यह जो देख रहे हैं आप यह तोता पूरा इसका मतलब लाल मूह है और ग्रीन कलर का मतलब पलिवार देक्र एसा तोता व्यूस मैं टाइब यह जो देख रहे हैं यह जो देंग लिए करता है तो यहां पर यह जो गुफा है इसके अंदर देखिया यहां पर मदमक्यों ने छत्ता भी बनाया था और अंदर तक गुफा है पाला जी यहां पर दर्शन हो चुके हैं और यहां के मैं पहले ही काफी चादा वीडियोस बना चुका हूँ तो इसलिए मैंने कुछ खास वीडियो को धर दर शूट करने आया थे तो दोसो चाएं वीडियो फोर्के के अंदर शूट करके देखते हैं कैसा क्या रहता है तो अ आप मुझे जो मेरे लेटेस्ट अपटेट से उनके लिए मेरे इंस्टाग्राम है इसे हमको आप फॉल्लो कर सकते हैं और आज का यह फॉर कोई वीडियो आप हो सेगे तो टेली विचन के अंदर देखना मतलले टीवी के अंदर देखना में स्मार टीवी के अंदर तो आपको वीडियो केंदर तिल देन टाटाव बाइबाइ ढाटाव बाटाव बाटाव आएबाइबाद कर लाटाव बाटाव